जब से यूक्रेन के खिलाफ रूस की सेना ने एक्शन शुरू किया है, तब से यूक्रेन में शायद ही कोई मिनट बम और रॉकेट के धमाके के बगैर गुजरा हो। लेकिन तमाम खतरों की अनदेखी करते हुए अमेरिकी राजनेता नैन्सी पेलोसी कीव पहुंचे। पेलोसी के साथ अमेरिकी सांसद जेसन क्रो, जिम मैकगवर्न और एडम शिफ भी मौजूद थे। इन सबका स्वागत किया खुद यूक्रेन के राष्ट्रपति ज़ेलेंस्की ने। नैन्सी पेलोसी ने ज़ेलेंस्की के साथ मीटिंग में रूस से चल रहे युद्ध के हालात पर चर्चा की और अमेरिका की तरफ से मदद का भरोसा दोहराया। ज़ेलेंस्की ने नैन्सी पेलोसी को ऑर्डर ऑफ प्रिंसेस ओल्गा से सम्मानित भी किया। इस मौके पर नैन्सी पेलोसी ने कहा कि यूक्रेन की लड़ाई हम सबकी लड़ाई है। लड़ाई खत्म हो जाने तक अमेरिका एक सच्चे मित्र की तरह हर कदम पर यूक्रेन का साथ निभाएगा। अमेरिका के हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव की स्पीकर नैन्सी पेलोसी का कीव दौरा अचानक हुआ। माना जा रहा है कि सुरक्षा कारणों से उनके दौरे के बारे में ज्यादा लोगों को जानकारी नहीं दी गई थी।
रूस पर ब्रिटिश खुफिया एजेंसी एम आई फाइव ने बड़ा इल्जाम लगाया है। रूस रच रहा है ब्रिटेन पर आतंकी हमले की साजिश, ये कहा है एम आई फाइव ने। ब्रिटेन में कई हाई वैल्यू टारगेट्स पर रूस की नजर है, ये एम आई फाइव दावा कर रहा है। एम आई फाइव ने ब्रिटेन के प्रधानमंत्री और गृह मंत्री को रिपोर्ट भी सौंप दी है। ब्रिटेन के अखबार द सन के हवाले से यह खबर सामने आई है।
ब्रिटेन की खुफिया एजेंसी ने पुतिन आर्मी पर आतंकी वारदात की साजिश का आरोप लगाया है। ब्रिटेन की खुफिया एजेंसी एम आई फाइव ने ब्रिटिश सरकार से कहा कि उनके मुल्क से यूक्रेन को मिल रहे सपोर्ट से रूस नाराज है। इसका बदला लेने के लिए रूस की सेना यूनाइटेड किंगडम पर हमला कर सकती है। रूसी फौज के निशाने पर कुछ बड़े टारगेट्स हैं। बताया जा रहा है कि ब्रिटिश खुफिया एजेंसी ने इस बारे में ब्रिटेन के प्रधानमंत्री को आगाह कर दिया है। इस आगाह के बाद ब्रिटेन में प्रवेश करने वाले विदेशी नागरिकों की निगरानी बढ़ा दी गई है। उनकी सख्ती से जांच की जा रही है। अखबार का दावा है कि रूस की तरफ से किसी भी हमले को बेअसर करने के लिए ब्रिटेन यूरोप के अपने दूसरे साझेदारों के संपर्क में है। इस बीच ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने एक बार फिर कहा है कि उनकी सरकार यूक्रेन को हथियार सप्लाई करती रहेगी और मानवीय आधार पर मदद मुहैया कराती रहेगी।
Оборону противника. Здесь эшелонированная.
और वहीं देखिए, रूस लगातार डोनबास पर फुल कंट्रोल की कोशिश कर रहा है और यहां पर रूस और यूक्रेन के बीच भीषण जंग जारी है। डोब्रोपिलिया शहर में रूसी सैनिकों ने ताबड़तोड़ फायरिंग की है। Donestk में चार लोगों की मौत हुई है। डोब्रोपिलिया में सात लोग घायल हुए। स्कूल अस्पताल समेत छत्तीस पब्लिक प्रॉपर्टीज को काफी नुकसान पहुंचा। इसमें औद्योगिक क्षेत्र डोनबास पर जल्द कब्जा करना चाहता है रूस।
रूस और यूक्रेन के बीच सड़सठ दिन बाद भी वही हमले, वही विध्वंस और वही विनाश हो रहा है। डोनबास में रूसी झंडा फहराने की बेताबी में रूसी सैनिकों ने डोनबास के शहर डोब्रोपिलिया में भयंकर गोलाबारी की। दोनों ओर से वार पलटवार हो रहे हैं। यूक्रेनी सैनिक देश के दक्षिणी और पूर्वी हिस्से में आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे रूसी सैनिकों का डटकर मुकाबला कर रहे हैं। डोब्रोपिलिया में हुई रूसी गोलाबारी से तीन बच्चों सहित सात लोग घायल हो गए। Donetsk ओब्लास्ट में रूसी बमबारी से आग लग गई, जिसमें एक बच्चे सहित कम से कम चार नागरिक मारे गए हैं। इलाके की पुलिस का कहना है कि रूसी बलों ने पिछले चौबीस घंटे में बारह बस्तियों पर गोलाबारी की, जिसमें एक स्कूल और एक अस्पताल सहित कम से कम छत्तीस ठिकानों को नुकसान पहुंचा, जो आम नागरिकों की सुविधा के लिए थे। रूस ने औद्योगिक क्षेत्र डोनबास पर कब्जा करने का पूरा प्लान बना लिया है। यहां बड़ी संख्या में होवित्जर तोपें पहुंचाई जा रही है। ये देखिए, सैकड़ों तोपें ट्रेन के जरिए तेजी से डोनबास इलाके में ले जाई जा रही है। ये तोपें रूसी सेना पर पलटवार कर रहे यूक्रेनी सैनिकों पर लगाम लगाने के लिए है। रूस की इन तैयारियों के बीच यूक्रेन भी डोनबास में हथियारों का जखीरा बढ़ा रहा है।
अब ब्लैक सी और बाल्टिक सागर में बढ़ा है तनाव। आमने सामने आए हैं रूस और nato के लड़ाकू विमान। जवाब में nato देशों के विमानों ने भी मोर्चा संभाल लिया है। फाइटर जेट्स ने ब्लैक सी और बाल्टिक सागर के ऊपर भी उड़ान भरी है।
यूक्रेन के रक्षा मंत्रालय ने भी यही दावा किया था कि ब्लैक सी में रूस की बीस कैलिबर मिसाइलें मौजूद हैं। इसके बाद बाल्टिक सागर में भी तनाव बढ़ गया है। रूस और nato के लड़ाकू जहाज आमने सामने हैं। दोनों तरफ से विमान समंदर के ऊपर उड़ान भर रहे हैं। मिसाइलों से लैस रूसी लड़ाकू विमानों ने बाल्टिक और काला सागर के ऊपर उड़ान भरी। रूसी विमानों को उड़ते देख nato ने भी अपने फाइटर जेट्स के साथ मोर्चाबंदी कर दी। nato का दावा है कि पिछले चार दिनों के अंदर रूसी लड़ाकू विमानों ने कई बार घुसपैठ की कोशिश की। बताया जा रहा है कि nato देशों के विमान रूसी विमानों को रोकने की लगातार कोशिश कर रहे हैं, लेकिन इनमें पश्चिम देशों को दिक्कत हो रही है क्योंकि रूसी सैन्य विमान ट्रांसपोर्टर कोड ट्रांसमिट नहीं करते। इससे विमान की स्थिति और ऊंचाई का पता नहीं चलता। nato देशों की दिक्कत ये भी है कि रूसी विमान अपना फ्लाइट पाथ भी गुप्त रखते हैं, उससे उड़ान भरने और उतरने की जगह का पता नहीं चलता। कुल मिलाकर बाल्टिक और काला सागर में दोनों गुटों की मोर्चेबंदी होने लगी है, जिसके संकेत ठीक नहीं है।
जीते हुए इलाकों में रूसी सेना को लैंड माइंस का डर सता रहा है। आगे बढ़ने से पहले रोड क्लियर कर रही है रूसी सेना। माइन स्वीपिंग सिस्टम से की जा रही है इस खतरे की तलाश। कई रूसी टैंक और बी एम पी हो चुके हैं इन माइंस का शिकार।
वो यूक्रेन की जमीन पर कब्जा कर चुके हैं, वो यूक्रेन के शहरों में अपना परचम लहरा चुके हैं। लेकिन रूसी सैनिकों का खौफ देखिए कि अपनी जीती हुई जमीन पर भी कदम रखने से पहले वो दस बार सोच रहे हैं। वो युद्ध में हासिल किए गए इलाकों में दाखिल होने से पहले एक एक कदम फूंक फूंक कर रख रहे हैं।
सड़सठ दिन की जंग के बाद अब रूसी सैनिकों को भी ये बात समझ आ गई है कि अगर बिना सोचे समझे कदम आगे बढ़ाया तो उनकी धज्जियां उड़ जाएंगी, क्योंकि यूक्रेनी सैनिकों ने जहां जहां से अपने पांव खींचे हैं, मुमकिन है कि वहां वहां उसने लैंड माइंस बिछा दी हो। रूसी सैनिक यूक्रेन की इस चाल को बखूबी समझते हैं, लिहाजा वो आगे बढ़ने से पहले रोड क्लियर कर रहे हैं। रूसी सेना के इंजीनियर जमीन में छिपाकर रखे गए लैंड माइंस की बारीकी से जांच कर रहे हैं। इन तस्वीरों में यूक्रेन में मची तबाही को भी देखा जा सकता है और समझा भी जा सकता है। रूस ने यूक्रेन में जहां जहां हमले किए हैं वहां कुछ भी नहीं बचा है। गांव के गांव और शहर के शहर तबाह हो चुके हैं। रूसी इंजीनियर्स कहीं भी जा रहे हैं, उन्हें लैंड माइंस के अलावा भारी मात्रा में छोड़े गए यूक्रेनी हथियार भी मिल रहे हैं।
और एक और बड़ी अपडेट सामने आ रही है। यूरोपीय देशों में परमाणु हमले की दहशत लगातार बनी हुई है। शेल्टर बनवाने या खरीदने की जानकारी अब लोग जुटाने लगे हैं। जर्मनी, स्विट्जरलैंड, फ्रांस और यूके में डिमांड बढ़ी है। शेल्टर्स की डिमांड में सौ फीसदी तक की बढ़ोतरी देखी जा रही है। युद्ध के समय शेल्टर्स में खुद को बचाने की तैयारी में लगे हैं लोग।
अड़ी सोमवार से शुक्रवार शाम छह बजे सिर्फ tv nine Bharatvarsh पर।